कहते हैं ना कि इंतजार की इंतहा हो गई है ना। तीन साल पिछले गवर्नमेंट और तीन साल ये गवर्नमेंट।
अगर सरकार शीघ्र इस पर कार्रवाई नहीं करती है, हमें पूर्ण सरकारी शिक्षक नहीं बनाती है, तो आगे उग्र आंदोलन के लिए जाएंगे।
ये इन्होंने इतना मूर्ख बनाया है जेटेट पास वालों को, खासकर झारखंड के लोगों को।
मेरे ख्याल से सरकार या तो तरीके से बहाली करना नहीं जान रही है या नियत में नहीं, दो बातें हो सकती हैं।
बेरोजगार घूम रहे हैं, कभी इस ऑफिस, कभी इस ऑफिस, कभी कांग्रेस ऑफिस, कभी जेएमएम के ऑफिस।
तो हमें पूर्ण सरकारी शिक्षक बनना है। सहायक आचार्य नियमावली त्रुटिपूर्ण है और हम इसका विरोध करते हैं।
बिल्कुल सरकार और अधिकारी दोषी है, पिछली सरकार भी, रघुवर की सरकार। और
नमस्कार, आप देख रहे हैं The News Post और मैं हूं समीर। जे टेट और टेट और गैर पारा शिक्षक संघ की आज एक बैठक हुई। इसके बाद झामुमो कार्यालय में सुप्रियो भट्टाचार्य से मिलने पहुंचे थे। इनकी 2016 से आंदोलन चल रही है। चलिए इनसे ही बात करें, क्या मांग है आपकी और आज आए तो क्या कुछ आश्वासन मिला?
हमारी मांग यही है कि 2016 में जो jtet की परीक्षा आयोजित की गई थी उसके एडवर्टाइजमेंट में स्पष्ट रूप से यह अंकित था कि यह जो परीक्षा है टेट की परीक्षा, यह 2012 शिक्षक नियुक्ति नियमावली के आधार पर ली जा रही है। सात साल से हम किसी भी नियुक्ति प्रक्रिया में गुजरने का हमें मौका नहीं मिला है। अब जो है सरकार तैयारी कर रही है सहायक आचार्य नियुक्ति नियमावली लाने की। ऊपर से हाईकोर्ट ने नियोजन नीति को भी खारिज कर दिया है। तो ऐसे में सरकार के पास जो हमारा पॉइंट ऑफ व्यू है कि एक ही साल का समय बचा हुआ, क्योंकि 2024 तो लोकसभा और विधानसभा चुनाव में ही बीत जाएगा। तो एक साल के भीतर मुझे नहीं लगता है कि नियोजन नीति तय करना, फिर एग्जाम का विज्ञापन निकालना, फॉर्म फिलअप, फिर एग्जाम आयोजित करना, रिजल्ट निकालना, फिर नियुक्ति, ये लंबा प्रोसेस है। तो जबकि हमारा जो एडवर्टाइज था उसमें लिखा हुआ था कि 2012 नियमावली के आधार पर आप लोगों को शिक्षक बनाया जाएगा, तो ये सरकार के लिए भी सहूलियत होगी कि वो कम समय में हमें नियुक्त कर पाए। और हमारा संवैधानिक अधिकार भी बनता है कि जबकि नियमावली में वो अंकित थी तो हमें पूर्ण सरकारी शिक्षक बनना है। सहायक आचार्य नियमावली त्रुटिपूर्ण है और हम इसका विरोध करते हैं।
तो कब से आप लोग का आंदोलन चल रहा है इसे लेकर?
आंदोलन जो आंदोलन तो काफ़ी लंबे समय से चल रही थी, लेकिन टुकड़ों में थी। आज हमने पारा शिक्षक और गैर पारा दोनों कोटि के जो jtet 2016 सफल अभ्यर्थी हैं, आज एक मंच पर आकर एकजुट होकर एक नया संघ का फॉर्मेशन किए हैं। और आज हम लोग शुरुआती दौर में शांतिपूर्ण ढंग से सरकार के जो प्रतिनिधि हैं उनसे मुलाकात कर अपनी मांगों को रखेंगे। अगर सरकार शीघ्र इस पर कार्रवाई नहीं करती है, हमें पूर्ण सरकारी शिक्षक नहीं बनाती है, तो आगे उग्र आंदोलन के लिए जाएंगे।
आगे कब तक और क्या किन किन लोगों से मिल चुके हैं अब तक आप, और आज जो आश्वासन मिला कितना उससे संतुष्ट हैं?
कहते हैं ना कि इंतजार की इंतहा हो गई है ना। तीन साल पिछले गवर्नमेंट और तीन साल ये गवर्नमेंट, और ऐसे निकाली ये गवर्नमेंट। शिक्षा मंत्री बार बार हर एक दिन, हर एक न्यूज़ में, हर एक छब्बीस हज़ार की बहाली कर रहे हैं। कोई ऐसी सरकार नहीं पूरे झारखंड में, पूरे भारत में कि पचास हज़ार शिक्षकों की बहाली करेगी। लेकिन ये इन्होंने इतना मूर्ख बनाया है जेटेट पास वालों को, खासकर झारखंड के लोगों को, कि कह नहीं सकते हैं जेटेट पास करने के बाद भी वो हमारे शिक्षक बहाली में जिसके हम लायक हैं, जिस जो झारखंड के नौनिहालों को अच्छा टीचर मिलता वो नहीं मिल पा रहा है। बेरोजगार घूम रहे हैं, कभी इस ऑफिस, कभी इस ऑफिस, कभी कांग्रेस ऑफिस, कभी जेएमएम के ऑफिस, इधर ही भटकते रहे छः महीने से। और जब तीन साल तीन साल ऐसे ही गुजर गई कि अब बहाली करेंगे आप, अब जब नियोजन नीति खारिज हुई तो कह रही सरकार कि अब हम पारा टीचर की बहाली करेंगे। क्यों? क्योंकि नियोजन नीति नहीं। ये नहीं कि आप नियोजन नीति दो महीने में बना के हम हम जब तीन साल हम बच्चों का बर्बाद हुआ भविष्य, तो दो महीने में बर्बाद नहीं हो सकता। आप पारा टीचर की बहाली करेंगे तो फिर क्या है कि हम फिर सारे पार्टियों के जो टीचर पारा, एक तो पिछले पारा का क्या हाल है वो देख रहे हैं, आंदोलन के आंदोलन। अभी एक और पारा टीचर बहाली करके अब पारा और पारा में ही लड़ाएं, एक ही स्कूल में तीन चार कैटेगरी के टीचर, तो बच्चे क्या पढ़ेंगे? टीचर आपस में लड़ेंगे, स्कूल में बच्चे पढ़ेंगे।
इसके लिए दोषी किसे मानते हैं?
बिल्कुल सरकार और अधिकारी दोषी है, पिछली सरकार भी, रघुवर की सरकार, और अब जो दोषी लग रहा है हंड्रेड परसेंट दोषी है कि हेमंत सरकार दोषी है। और अफसोस है कि बोलना नहीं चाहिए कि एजुकेशन मिनिस्टर हम लोग इतना ना एक्सपेक्टेड एक्सपेक्टेशन था जब जब वो मिनिस्टर बने थे, लेकिन इतना युवा हताश हो चुके हैं कि किसी भी हद तक वो अपना जुबान खोल सकते हैं किसी भी मंत्री के अगेंस्ट में, क्योंकि इस हालत में युवाओं को, झारखंड के युवाओं को कर दिया उन्होंने। तो जितना जल्दी हो सके हम शिक्षा मंत्री से विनम्र प्रार्थना करेंगे कि आप शिक्षक बहाली जितना जल्दी लाएं उतना हमारा भी बहाली होगा, अच्छा ही होगा, और झारखंड के नवनिहालों को जो स्कूल में बच्चे पढ़ रहे हैं उसकी भी भलाई होगी। Thank you.
कितने की संख्या में आप लोग हैं?
करीब पचास हजार टेट पास 2016 में और चालीस हजार से कहीं ज़्यादा 2013 वाले हैं, और लगभग सवा लाख टीचर जो हैं टेट पास भटक रहे हैं, लेकिन अभी तक स्कूलों में शिक्षक की साफ साफ कमी लग रही है।
और भी कुछ लोग यहाँ पे। आप लोग लंबे समय से आंदोलन कर रहे हैं, आज मिलने भी आए थे, तो कितना उम्मीद जगी है?
पूर्ण सरकारी शिक्षक बनाया जाएगा मेरिट लिस्ट के आधार तो फिर उसको बदलाव हम लोग कतई बर्दाश्त नहीं करेंगे।
सर के पास आज के अलावा इससे पहले भी हम लोग आ चुके हैं इनके पास, और जो आ, आज जो निवेदन आज किए हैं उससे पहले भी किए चुके हैं।
इसके लिए हमने पारा शिक्षक और गैर पारा के जो 2016 जेटेट सफल एक
इसलिए इनको खुश रखने के लिए हम ये बात तो आपके सामने कह देंगे कि हाँ मेरी बातों को रखेंगे, रखते भी हैं, लेकिन सरकार नहीं कर रही लगता है।
हमारी संख्या लगभग एक लाख चार हज़ार। हमारी मांग है कि
क्यों आखिर सरकार नहीं सुन रही, क्यों ऐसा आप लोग को लगता है कुछ कारण?
मेरे ख्याल से सरकार या तो तरीके से बहाली करना नहीं जान रही है या नियत में नहीं, दो बातें हो सकती है।
तो यथाशीघ्र नियोजन जैसा कि विज्ञापन में दर्ज था, हमें 2012
क्योंकि 2016 में हम लोग टेट पास किए हैं, अभी तक हमारी एक मौका नहीं, एक मौका नहीं दिए, जबकि पहले की नियमावली में स्पष्ट है कि आपको टेट पास करने के बाद कैसे लेना है। तो हम सरकार से तो कह सकते हैं या तो आपका नियत नहीं है या आप जान नहीं रहे हैं, दो बातें हो सकती है। मुख्यमंत्री से मैं कहना चाहता हूँ, मुख्यमंत्री साहब आप अपने जो ब्यूरोक्रेट्स हैं, आपके जो पदाधिकारी हैं, उस पर नियंत्रण रखें, उस पर आप ध्यान रखें। कोई भी नियमावली बना रही है ना, उस पर आप थोड़ा गौर कीजिए, बदनाम आप हो रहे हैं, अफसर को कोई नहीं देख रहा है। जिसने ड्राफ्ट किया, आज नियोजन नीति जिसने ड्राफ्ट किया, उस उस व्यक्ति कोई नहीं जान रहा है, नाम आपका खराब हो रहा है। वोट एक साल है, अगर आप इस जगह पर नियुक्ति नहीं किए तो फिर बैकफुट पे जाएंगे। आप झारखंडी मानसिकता के, आप झारखंडी मानसिकता के हैं नेता, मेरे घर के बगल के हैं hemant soren, नेमरा मेरा गोला, एक ही प्रखंड के हैं।
उम्मीद उम्मीद
इसलिए मैं कहता हूं कि सर जी आप थोड़ा सा सारे राज्यों को देखिए, भारत में सारे राज्यों में बहालियां हो रही है, इसलिए आप अगर साल भर में करना चाहते हो तो हमारे पूर्व के नियम नियुक्ति नियमावली के तहत काउंसलिंग प्रक्रिया द्वारा सीधी बहाली कर ले। हमारी झारखंड में सबसे बड़ी बहाली अगर देखा जाए तो शिक्षकों की है, इतनी बड़ी बहाली किसी की नहीं है। इसलिए हमारी बहाली उस नियुक्ति नियमावली के तहत करें। यदि आप किसी भी विभाग में आप पेमेंट कम नहीं कर रहे हैं और सिर्फ शिक्षकों की कर रहे हैं, शिक्षक कितना मर्माहत होंगे। एक तो आप इतने दिनों तक बहाल नहीं किए, चाहे जैसे भी हो, रघुवर सरकार ने 16 से 19 के बीच में की होती तो शायद आज ये दिन नहीं देखना होता। इस सरकार को लाए, ये सरकार भी अभी तक नहीं की है।
उम्मीद है कि इस सरकार के कार्यकाल में आप लोगों की मांग पूरी हो जाएगी।
एक अनुमान है, उम्मीद हम नहीं कर सकते, इतना उम्मीद टूट चुका है आज तक। हाँ, लेकिन आज जैसा बात किए हैं, आज सुप्रियो भट्टाचार्य सर जिस तरीके से बात किए हैं, मैं उम्मीद करता हूं कि मेरी बातों को मुख्यमंत्री तक रखेंगे, ले जाएंगे और मुख्यमंत्री के पास ले जाएंगे तो निश्चित उस पर विचार करना चाहिए। और आप लोगों से मैं कहता हूं कि जब भी आप सरकार के किसी आप चाहे मंत्री हो, विधायक से मिलते हो तो हमारी बातों को जरूर रखें।
तो आपने सुना है तमाम टेट पास पारा शिक्षक है और लंबे समय से आंदोलन कर रहे हैं, लेकिन इन्हें नियुक्ति नहीं मिली। आज भी सुप्रियो भट्टाचार्य से मिलकर मुख्यमंत्री और तमाम अधिकारियों से गुहार लगाने का आग्रह किया है। फिलहाल The News Post में इतना ही। अपने सहयोगी संतोष कुमार के साथ समीर, The News Post, ranchi.